डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं अस्मा अंजुम। आज के वीडियो में हम देखेंगे TRIARCHI THEORY रॉबर्ट STERNBERG ने दिए थे, ये INTELLIGENCE की थ्योरी है। आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़ कि ये CTET के लिए एग्ज़ाम में आती है, CTET के लिए है। इसके अलावा अदर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को आप देखें तो वहाँ पर भी TRIARCHI THEORY आती है। STERNBERG ने दिए थे। तो अब हम देखेंगे कि क्या-क्या चीज़ें बताए थे STERNBERG ने अपनी थ्योरी में, TRIARCHI THEORY में। He said that intelligence is how well an individual deal with environment changes throughout one's life span. इनका कहना क्या था कि जो INTELLIGENCE है, जो ज़हानत होती है इंसान की, वो क्या है कि आप इन्वायरमेंटल चेंजेस के साथ, अगर आपके इन्वायरमेंट, आप जहाँ रहे वहाँ अगर चेंजेस आते हैं तो आप उससे कैसे डील करते हैं, और ये पूरी आपकी लाइफ स्पेन चलता रहता है कि ज़रूरी नहीं है कि लाइफ में जो चीज़ हो रही है वो हमेशा एक जैसी ही चले हमारी, कभी चेंजेस होते हैं, कभी अच्छे और कभी बुरे एक्सपीरियंसेस हम गेन करते रहते हैं। तो इन्होंने यही चीज़ बताई है कि हमारी पूरी एक लाइफ स्पेन में एक इंडिविजुअल इन्वायरमेंटल चेंजेस जो होते हैं तो उससे कैसे डील करता है। तो ये है INTELLIGENCE, यानी कि जो टाइम के साथ साथ चेंज होती रहती है। ज़ाहिर बात है कि जैसे जैसे लाइफ आगे बढ़ेंगे, टाइम आगे जाएगा, तो इन, जो INTELLIGENCE है ये टाइम के साथ साथ चेंज होती जाती है। ऐसा कहना था STERNBERG का। बेस्ड ऑन इंफॉर्मेशन प्रोसेस। अब इनकी जो थ्योरी थी वो किस पे बेस्ड थी? इंफॉर्मेशन प्रोसेस पे बेस्ड थी। इनकी बुक का, अ, नाम बियॉन्ड आईक्यू, 1985 में उन्होंने थ्योरी दिए थे और उनकी बुक का नाम था बियॉन्ड आईक्यू। बियॉन्ड यानी कि उस पार, और आईक्यू क्या है ये तो आपको पता है, नहीं पता होगा तो हम डेवलपमेंट में देख लेंगे। तो आईक्यू यानी कि क्या है, बियॉन्ड आईक्यू इनकी बुक का नाम था। इन्होंने कहा था कि person received information from each component through a series of 5 step, कि इंसान क्या करता है, कोई भी पर्सन इंडिविजुअल क्या करता है कि इंफॉर्मेशन को रिसीव करता है और कितने स्टेप में, 5 स्टेप में। तो ये हम आगे पढ़ेंगे। पहले हम देख लेते हैं कि उन्होंने कितने टाइप की INTELLIGENCE हमको दिए थे। तो 3 टाइप की INTELLIGENCE की इन्होंने बात किए थे और उसे क्या कहा जाता है, PCA। PCA कहा जाता है practical INTELLIGENCE, creative INTELLIGENCE and analytical INTELLIGENCE के हर एक इंडिविजुअल में ये 3 टाइप की INTELLIGENCE होती ही है जिसका इस्तेमाल वो अपनी होल लाइफ में, अपनी पूरी लाइफ में करता है। तो PCA क्या है, प्रैक्टिकल, क्रिएटिव, एनालिटिकल INTELLIGENCE। तो और इन्होंने कहा था कि ये तीनों चीज़ों का इस्तेमाल, ये तीनों INTELLIGENCE का इस्तेमाल एक इंडिविजुअल या हर पर्सन अपनी पूरी लाइफ में करता रहता है। तो प्रैक्टिकल INTELLIGENCE क्या है, हम पहले वो देखेंगे। Practical intelligence also called conceptual, conceptual adaptation, it deal with the mental activity, smartness, common sense वगैरह इसमें आ जाएगा। प्रैक्टिकल का मतलब अब इतनी चीज़ों को समझने से अच्छे समझना है तो हम सिंपल अगर वर्ड्स में हम बात करें प्रैक्टिकल INTELLIGENCE की, तो हम हमारी लाइफ में कैसे डील करते हैं, यानी कि डे टू डे लाइफ में आप कैसे डील करते हैं चीज़ों से। तो प्रैक्टिकल INTELLIGENCE क्या होती है, जो किसी, जो हर एक इंडिविजुअल के डे टू डे लाइफ में यूज़ में आती है, यानी कि हमारी डे टू डे लाइफ, जो डे टू डे लाइफ है ना, उसमें कैसे ये यूज्ड में आती है कि हम क्या-क्या चीज़ें करता है इंसान अपनी डेली लाइफ में, तो वहाँ पे ये प्रैक्टिकल INTELLIGENCE जो हर एक में मौजूद होती है वो यहाँ पे वर्क करती है। जैसे कि मैं ये वीडियो बना रही हूँ तो मेरी यहाँ पे प्रैक्टिकल INTELLIGENCE भी आ गई, क्रिएटिविटी भी आ जाएँगी अगर मैं कुछ पिक्चर्स ऐड कर रही हूँ या कोई और चीज़ कर रही हूँ। तो यह है प्रैक्टिकल INTELLIGENCE कि आप अपनी डे टू डे लाइफ में कैसे काम करते हैं, कैसे इसे इस्तेमाल में लाते हैं, जैसे कि स्मार्टनेस है, कॉमन सेंस है। उसके बाद सेकंड था creative INTELLIGENCE। Creative INTELLIGENCE also called experimental. This deal with how well a task is performed with regard to how familiar it is, novelty यानी कि not done before जो पहले ना ही हुई है, और ऑटोमेटेड यानी कि डन मैनी टाइम जो आप पहले कई बार कर चुके हैं। तो इसे समझिए क्या है क्रिएटिव INTELLIGENCE। क्या होता है कि आप कैसे क्रिएटिविटी की तरफ जाते हैं, यानी कि कैसे कैसे आप कोई चीज़, कोई एक्सपीरियंस आपने समझो कोई एक एक्सपीरियंस है, अब इसको आपने पहले देख चुके हैं, उस बेस पे आपके जो आइडियाज़ है वो कैसे आप ला रहे हैं, कैसे अपने माइंड में आइडियाज़ को ला रहे हैं, या कोई चीज़ बिल्कुल नहीं है तो उसके हिसाब से आप अपने माइंड में कैसे आइडियाज़ को ला रहे हैं, यानी कि क्रिएटिविटी की तरफ हम जाते हैं। क्रिएटिव INTELLIGENCE को हम यूज्ड करते हैं, जैसे कि इमेजिनेशन की बात होती है तो ये क्रिएटिव है। इनोवेशन, कुछ नया बनाना, प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे कोई नई नई चीज़ों को अपने माइंड में लाते हैं, तो यह है क्रिएटिव INTELLIGENCE। उसके बाद थी एनालिटिकल INTELLIGENCE। एनालिटिकल INTELLIGENCE यानी कि क्या, कि जहाँ पे ये वो एबिलिटी है to ability to analyse, understand and draw conclusion from given information के आपके सामने कोई चीज़ अगर रख दो, यहाँ पर कोई चीज़ अगर आपके सामने है तो आप उस बेस पे कैसे कंक्लूजन पर, कैसे इसके कंक्लूजन ड्रॉ करेंगे, कैसे डिसीजन पर आएँगे, कैसे एनालिसिस करेंगे, यानी कि कोई चीज़ आपके माइंड में है या कोई इंफॉर्मेशन आपको दे दी जाती है।
तो आप उसका यूज़ कैसे करते हैं। तो ये है analytical intelligence. Also called componential intelligence, यानी कि अब इसके कंपोनेंट है तो हम आगे कंपोनेंट भी पढ़ेंगे। Also called componential intelligence, this is associated with analytical giftedness, academic problem solving and competition. के हर के एक चाइल्ड कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, कैसे वो अपने गिफ्टेडनेस का यूज़ करता है, अपने कॉमन सेंस का यूज़ करता है, जो चीज़ें उसके पास ऑलरेडी है तो उसे जो आइडियाज़ है, जो नॉलेज है, उसे समझ के कैसे वो कंक्लूजन को निकालता है उस इंफॉर्मेशन की बेस पे। तो ये होता है एनालिटिकल INTELLIGENCE। अब कंपोनेंट कौन-कौन से हैं, तो कंपोनेंट देखिए तीन कंपोनेंट है, तीन कंपोनेंट है। एक है knowledge acquisition component. Knowledge acquisition component एक होता है। अब हमने थर्ड जो टाइप देखे तो वहाँ पे क्या बताया गया है कि कंपोनेंट है, है ना। तो क्या है knowledge acquisition component, help to collect new information. ये कंपोनेंट क्या करता है, आपको हेल्प करता है न्यू इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए। Meta component help to solve problem, moni-, help कुछ मॉनिटर करेंगे ख़ुद को, इवेलुएट करेंगे या कंट्रोल करेंगे, यानी कि सेल्फ रेगुलेशन करेंगे अपना। तो हेल्प टू सॉल्व प्रॉब्लम। और performance component, performance component help to take decision, यानी कि आप जब अपना डिसीजन लेंगे तो ये क्या है, ये वो तीन कंपोनेंट, अ, है। इसके अलावा देखिए इन्होंने बोले थे कि पर्सन क्या करता है, इंफॉर्मेशन को गेन करता है। तो जब हम कोई इंफॉर्मेशन को गेन करते हैं तो वो पूरा कंप्लीट होता है फाइव स्टेप्स में। अब वो फाइव स्टेप्स कौन-कौन सी है, encoding, inferring, mapping, application and response. तो इनकोडिंग क्या है, इनकोडिंग का मतलब होता है कि हमारे दिमाग में ना कोई चीज़ को डालना, कि कोई टास्क है आपके साथ तो आपने अपने माइंड में उसको क्या करे, अच्छे से समझ लिए। उसके बाद है इन्फेरिंग, सेकेंड है इन्फेरिंग। इन्फेरिंग का मतलब होता है अंदाज़ा लगाना, अंदाज़ा लगाना कि आप क्या करते हैं, कोई चीज़ आपके सामने है ना तो आप उसका एक अंदाज़ा लगाते हैं, गेस नहीं करते, परसेप्शन करते, हाँ हम ये कर सकते, वो कर सकते, इस तरह से अंदाज़े लगाते हैं। उसके बाद है, आता है मैपिंग। मैपिंग यानी कि क्या है कि दिमाग में आप उस चीज़ का ढांचा बना लो, कि दिमाग में आप वो चीज़ का कि हाँ प्लानिंग कि हमको ये करना है, ये करना है, ये करना है, तो आप क्या कर रहे हैं, दिमाग में उसका ढांचा बना ले रहे। एप्लीकेशन यानी कि अप्लाई करना, इस्तेमाल में लाना, यूज्ड में लाना, और रिस्पॉन्स यानी कि उसका असर, उसकी तासीर, उसका असर आपको दिखेगा कि कैसे वो चीज़ हो रही है। तो ये उन्होंने फाइव स्टेप्स दिए थे। उसके अलावा ये सारी ये सारी थ्योरी बहुत इजी है, जिसमें आपको ये तीन कंपोनेंट भी याद रखना है। उसके अलावा फ़र्स्ट अप्रैल से CTET की न्यू बैच स्टार्ट हो जाएंगी, ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। थंबनेल पर आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिखेगा, आप वो कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होने के लिए दो दिन डेमो रहेगा, सैटरडे एंड संडे, तो आप डेमो लेक्चर वहाँ पर जाकर अटेंड कर सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन आपको ग्रुप में ही मिलेंगी, तो आप ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। अपना नाम, अपनी प्लेस और पेपर मेंशन कीजिए व्हाट्सएप मैसेज करके। और be positive, keep smiling. Video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर प्लीज़ कीजिए और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप वीडियो को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।